Hello everyone, I am your teacher for this question. Let me explain this question to you now. In figure, if PR is equal to PS, comma PT is equal to PQ, angle PTS is equal to angle PQR is equal to 90 degree, prove that RQ is equal to ST and RT is equal to SQ. यहाँ पे देखिए आपको कहा गया है फिगर के अंदर आपका पी आर, जो आपका ये पी आर है वो इक्वल है PS के एंड PT आपका इक्वल है PQ के, और एंगल PTS आपका यहाँ पे 90 डिग्री है एंड एंगल PQR आपका यहाँ पे 90 डिग्री है। तब आपको प्रूफ करना है कि जो आपका ये RQ है is equal to ST होगा एंड RT आपका is equal to SQ। ये आपको यहाँ पे प्रूफ करना है। अब देखिए गिवन आपको क्या दिया हुआ है यहाँ पे, angle PTS is equal to angle PQR, दोनों कितने आपके 90 डिग्री है। अब देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, in right angle triangle S T P, S T P देखिए यहाँ पे आपका STP, इसके अंदर हम बात कर रहे हैं। यहाँ पे हमने क्या किया, पाइथागोरस थ्योरम, पाइथागोरस थ्योरम इसका हमने यहाँ पे यूज कर लिया, जो कि आपकी क्या हो जाएगी हाइपोटेन्यूस। इसके लिए हाइपोटेन्यूस आपकी कितनी हो जाएगी, P S square is equal to, यहाँ पे देखिए आपका P S square is equal to P T का स्क्वायर प्लस टी एस का स्क्वायर हो जाएगा। सो यहाँ से हमने क्या फाइंड आउट किया, यहाँ से हम जो आपका ये ST है या टी एस, बात सेम ही होती है, S T square is equal to हम क्या ले लेंगे, आपका आ जाएगा ये P S square minus P T square आपका हो जाएगा। नाउ अब बात करते हैं in right angle triangle P Q P Q R के अंदर हम बात कर रहे हैं, तब यहाँ पे भी हम जो आपका ये PQR है ये भी आपका राइट ट्रायंगल है, क्योंकि यहाँ पे एंगल ये आपको दिया हुआ है क्यू आपका नब-, 90 डिग्री है। तब यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका पाइथागोरस थ्योरम सेम यहाँ पे भी यूज कर देंगे हम, पाइथागोरस थ्योरम। यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, देखिए इस ट्रायंगल के अंदर बात कर रहे हैं तो हमारा पी आर का स्क्वायर इज इक्वल टू ये आपका हो जाएगा PQ का स्क्वायर प्लस क्यू आर का स्क्वायर आपका हो जाएगा। एंड यहाँ से हमने क्या निकाला, यहाँ से हमारा निकल के आता है RQ जो आपका है, RQ का स्क्वायर इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, ये आपका हो जाएगा पी आर का स्क्वायर माइनस PQ का स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे क्यू आर लिखे या आर क्यू लिखे बात आपकी सेम ही होती है। तो यहाँ पे RQ is equal to इतना हो जाएगा आपका। अब देखिए यहाँ पे क्या किया हमने, इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट राइट कर लिया एंड इसको इक्वेशन नंबर सेकंड राइट कर लिया यहाँ पे। एंड ऑल्सो हमें क्या गिवन है, यहाँ पे हमें गिवन है पी टी, जो आपका ये पी आर है वो आपका PS के इक्वल है क्वेश्चन के अंदर, एंड PT आपका किसके इक्वल है, PQ के इक्वल है। तो यहाँ से देखिए आपका क्या हो जाएगा, पी, पी आर आपका किसके इक्वल है, PS के इक्वल है, एंड PT आपका किसके इक्वल है, यहाँ पे जो आपका ये PT है ये इसके इक्वल है। सो यहाँ से आपका फर्स्ट एंड सेकंड से आपका क्या निकल के आएगा, जो आपका यहाँ पे क्यू आर है ये आपका ये this side Q R is equal to ST आपका हो जाएगा। So from first and second यहाँ से हमें क्या मिला, यहाँ से हमें मिल जाएगा RQ is equal to ST। First तो हमारा यहाँ पे प्रूफ हो जाता है कि RQ is equal to ST है। अब सेकंड के लिए देखिए, यहाँ पे सेकंड के लिए हमें क्या गिवन है, सेकंड में हमारा जो PT है, मतलब यहाँ पे PR is equal to PS है। अब देखिए कैसे, जो आपका ये पी आर है ये आपका PS के इक्वल है, तो यहाँ पे यहाँ से क्या इंप्लाइज होगा आपका PT plus PR कर देंगे यहाँ पे, जो आपका ये PT है प्लस टी आर, इसको राइट किया जा सकता है PT plus T R is equal to PS को राइट किया जा सकता है PQ plus QS, ये राइट किया जा सकता है। एंड यहाँ पे हमें क्या गिवन है, गिवन हमें यहाँ पे देखिए क्वेश्चन के अंदर PT जो आपका है वो PQ के इक्वल है। यदि हमारा PT PQ के इक्वल है, दैट इज PT आपका ये PQ के इक्वल है, तब यहाँ से आपका क्या इंप्लाइज हो जाएगा कि आपका जो टी आर है वो QS के इक्वल हो जाएगा। जो आपका टी आर है या इसको RT हम कहे, बात एक ही होती है, तो ये आपका इसके इक्वल हो जाएगा। तो ये हमारा सेकंड कंडीशन भी प्रूफ हो जाएगी। यहाँ पे हम लिख देंगे जिसका हमने रेफरेंस दिया है, यहाँ पे रेफरेंस हमने किसका दिया है कि आपका जो PT है वो PQ के इक्वल है, इसलिए यहाँ पे ऐसा हुआ है। तो आंसर आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, hence RQ is equal to ST and RT is equal to SQ। ये आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे प्रूव्ड हो जाएगा। I hope you understood the explanation. Thank you.